इस वीडियो में हम N I O S tutor mark assignment submit करने की अंतिम तिथि कब है इसके बारे में बतलाएँगे, तो वीडियो में बने रहिए। ट्यूटर मार्क असाइनमेंट जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आज यानी 31 जनवरी 2023 तक लास्ट डेट था। उसके बाद अगर कोई विद्यार्थी कल से अपलोड करना चाहे या सबमिट करना चाहे तो पंद्रह सौ रुपया पर सब्जेक्ट लेट फीस के साथ उसका सबमिट होगा। एनआईओएस विद्यार्थियों के लिए खुशखबरी है कि जो विद्यार्थी आज यानी 31 जनवरी 2022 सॉरी 23 तक आपने असाइनमेंट अपलोड नहीं किए हैं तो कल तक यानी कि मात्र आपको एक दिन का मोहलत दिया हुआ है। एक दिन के लिए एनआईओएस ने टीएमए सबमिट करने का डेट बढ़ा दिया गया है। जो विद्यार्थी 31 जनवरी तक असाइनमेंट सबमिट नहीं कर पाए हैं वो कल विदाउट लेट फीस के साथ अपना असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं। ध्यान रहे, कल के बाद यानी कि दो तारीख दो फरवरी को अगर आप असाइनमेंट सबमिट करते हैं तो पंद्रह सौ रुपया पर सब्जेक्ट लेट फीस लगेगा। जिन विद्यार्थियों के पास पाँच सब्जेक्ट का टीएमए है सबमिट करना होगा, उनको पंद्रह गुनी पाँच यानी कि पचहत्तर सौ रुपया, साढ़े सात हज़ार रुपया का फाइन देना पड़ेगा। तो फाइन से बचने के लिए, लेट फीस से बचने के लिए आप कल तक असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं। जिन विद्यार्थियों के पास अभी तक असाइनमेंट का क्वेश्चंस या फिर वो सॉल्यूशंस नहीं प्राप्त कर पाए हैं तो वो हमसे सीधा संपर्क करें। हम उनको एनआईओएस के असाइनमेंट के क्वेश्चंस और आंसर्स दोनों प्रोवाइड कर देंगे, जिससे कि वो अपना असाइनमेंट टाइम पे सबमिट कर सकें। कहने का मतलब है कि हम हैंड रिटर्न एनआईओएस के असाइनमेंट स्कैन कॉपी भेज देंगे, वो दो मिनट के अंदर अपना असाइनमेंट वो सबमिट कर सकता है। फ्रंट पेज अगर चाहे तो वो हमसे बनवा सकता है, हम फ्रंट पेज भी उनको ऐड करके देंगे ताकि उन उनके पास टाइम तो वैसे भी नहीं है और वह अपना असाइनमेंट तुरंत सबमिट कर सकें, क्योंकि लास्ट डेट कल यानी कि दो सॉरी एक फरवरी 2023 तक ही दिया है, यानी कि शाम पाँच छः बजे तक आप अपना असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं। तो वैसे विद्यार्थी जिनके पास असाइनमेंट का सोर्स नहीं है, टाइम नहीं मिल पाया है, असाइनमेंट सबमिट नहीं कर पाया है, तो इस वीडियो के माध्यम से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम अपना मोबाइल नंबर, वेबसाइट और व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देंगे। जो इंटरेस्टेड विद्यार्थी हैं, जिनको लगता है कि नहीं हमें असाइनमेंट सबमिट कराना है, तो वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए हम प्रोसेस भी बताते हैं कि कैसे असाइनमेंट सबमिट करना है। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे आपको S D M I S dot N I S dot A C dot in, इस वेबसाइट को ओपन करना है। स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करना है और लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉगिन वाया रेफरेंस नंबर और इनरोलमेंट नंबर, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लॉगिन करेंगे अपना इनरोलमेंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ से। ये कहाँ मिलेगा? ये तो आईडी कार्ड पे मिलेगा, तो अपना आईडी कार्ड से ये नंबर देखिए हमने लॉगिन कर लिए हैं। लॉगिन करने के बाद आप यहाँ पे सीधा आएंगे ट्यूटर मार्क असाइनमेंट सेक्शन में और यहाँ पे आप देखेंगे डाउनलोड, अपलोड और स्टेटस है। जो विद्यार्थी अपलोड कर दिए हैं वो यहाँ से अपना असाइनमेंट का स्टेटस चेक कर सकते हैं। पहले हम अपलोड पे क्लिक करेंगे। अपलोड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए डेट बढ़ा दिया गया है। ये ड्यू डेट जो है एक फरवरी 2023, एक दिन के लिए, मात्र एक दिन के लिए मोहलत दिया है एनआईओएस ने। तो आप यहाँ, आपको यहाँ पे देखिए विथ प्रूफ के साथ मैंने बतला दिया, एक फरवरी तक ही मात्र दिया है, आपको एक दिन का मोहलत दिया है असाइनमेंट सबमिट करने का, तो आप मिस ना करें। चलिए अब स्टेटस भी चेक करके बतलाते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे स्टेटस चेक करेंगे तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे देखिए जिन विद्यार्थियों का असाइनमेंट सबमिट हो गया है वहाँ पे ये आई बटन देख रहे हैं, यहाँ पे क्लिक करके आप अपना असाइनमेंट देख सकते हैं। तो इसका सबमिट हो गया है और ये आज ही सबमिट किया है। यहाँ पे डेट भी देखिए, सबमिट करने का डेट यहाँ पे है। ठीक है, तो इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको बतलाया कि लास्ट डेट एक दिन के लिए एक्सटेंड हुआ है और कैसे सबमिट करना है। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों और अपने मित्रों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है, धन्यवाद।